वेलकम, स्वागत है आप सभी का। तो Electrical के अंदर एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे और नया टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टेड भी है। सवाल आपको मान के चलिए कोई मर्जी एग्जाम दे दीजिए, टेक्निकल या नॉन टेक्निकल। नॉन टेक्निकल ऐसा जिसके अंदर दसवीं की साइंस दे रखी होगी, तो वहाँ आपको अगर फिजिक्स का पार्ट दिया होगा तो ये टॉपिक आराम से आपको देखने को मिलेगा। तो आज हमने बात करेंगे जिस टॉपिक का नाम है वो है रजिस्टर। तो रजिस्टर का मतलब क्या होता है? प्रतिरोधक। ठीक है, प्रतिरोधक का मतलब क्या होगा कि धारा जो होती है उस धारा के मार्ग में जो अवरोध पैदा करता है उस पैदा करने वाली युक्ति का जो नाम होगा वो अपने पास क्या होगा? रजिस्टर होगा। और ये जो अवरोध पैदा करती है उसका जो गुण जो होता है उसको क्या बोलेंगे? रजिस्टर। अब एक चीज़ देखिए कि मान लीजिए अपने पास कोई सर्किट है Electrical का और आपने यहाँ कोई रेजिस्टेंस लगा दिया और ये मान लेते हैं लैंप है और ये मान लेते हैं वोल्टेज है। अब होगा क्या, जैसे ही आपने वोल्टेज अप्लाई किया और सीरीज के अंदर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि अगर पहले रेजिस्टेंस नहीं था तो उस समय धारा की वैल्यू ज़्यादा थी। जैसे ही आपने काम किया गया रेजिस्टेंस को जोड़ा तो उस समय क्या होगा कि धारा जो होगी उसकी वैल्यू घट जाती है। इसका मतलब मेनली काम क्या करता है, रेजिस्टेंस जो होगा वो धारा को रोकने का काम नहीं करता, धारा को कम करने का काम करता है। तो यहाँ हमने बात करेंगे प्रतिरोधक के बारे में। तो सबसे पहले अपने बात करेंगे इसका होता क्या चीज़ है, यानी कि अपने बात करेंगे रजिस्टर के बारे में। ठीक है, देखो तो पहली चीज़ तो ये देखिए कि रजिस्टर काम क्या करता है कि ऐसी युक्ति जो काम क्या करती है धारा के मार्ग में क्या करती है, ऐसी युक्ति जो धारा प्रवाह को क्या करती है कम, यानी कि धारा प्रवाह को क्या करती है कम करने का काम करती है। यानी कि अगर मैं बात करूं तो ये धारा को रोकने का काम नहीं करेगी। रोकने का मतलब ये हो गया उसको रोक दिया, अगर रोकना ही है तो फिर सर्किट का यूज ही क्यों करते हैं, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। अगर कभी पूछ ले रेजिस्टेंस का काम क्या है तो मेनली इसका काम होता है धारा को कम करना। अगर ये सर्किट में लगेगा तो धारा को कम ही करेगा। उसके बाद में देखो इसका गुण जो होगा, इसके गुण को अपने क्या बोलेंगे, रेजिस्टेंस। अगर आपको पूछ ले रेजिस्टेंस क्या चीज़ है तो रेजिस्टेंस उस युक्ति का गुण है जो इस धारा अवरोध को या धारा प्रवाह को क्या करती है, कम करने का काम करती है। ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। तो मेनली अगर आपसे पूछे रजिस्टर क्या चीज़ है, रेजिस्टेंस क्या चीज़ है, तो रेजिस्टेंस एक चीज़ ध्यान में रखना, एक ऐसी युक्ति है जो धारा का जो प्रवाह होता है उसको क्या करती है, कम करने का काम करती है। अब यहाँ से देखिए अगर मैं इसके सिंबल के बारे में बात करूं, ठीक है, तो सिंबल देखो, अगर देखो सिंबल जैसे जैसे आप लोग रजिस्टर के प्रकार बढ़ेंगे वैसे वैसे इनके सिंबल भी आते जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो देखिए इसके अंदर आएगा, एक तो आएगा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ठीक है, तो वो आपका जो सिंबल बनेगा वो इस तरीके से बनेगा। और एक आपका बनेगा अमेरिकन, तो उस कंडीशन के अंदर आप लोग इसका सिंबल जो दिखाएंगे वो इस तरीके से दिखाएंगे, सॉरी, ठीक है, इस तरीके से। अब काम क्या होगा, एक अपने पास आएगा फिक्स रजिस्टर या फिक्स रेजिस्टेंस, ठीक है। अगर वैल्यू चेंज नहीं हो रही अगर किसी रेजिस्टेंस की, तो उसका जो सिंबल बनेगा वो भी कैसे बनेगा, ऐसा ही होगा। और इसी तरीके से अगर आपसे पूछ ले परिवर्तनीय या परिवर्ती या वेरिएबल रजिस्टर, तो उस कंडीशन के अंदर ध्यान में रखना अपना जो सिंबल बन जाएगा वो इस तरीके का बनेगा, ठीक है। तो यहाँ से अपने को ध्यान में रखना है रेजिस्टेंस के बारे में। तो ये इसके सिंबल है, हालांकि जैसे जैसे आप लोग आगे जाओगे वैसे वैसे इनके सिंबल भी अलग अलग प्रकार आपने पढ़ते जाएंगे। अब यहाँ से देखिए, अगर मैं रेजिस्टेंस के फार्मूले के बारे में बात करूँ तो इसका जो फार्मूला बनेगा वो इस तरीके का बनेगा। आर जो होगा वो लंबाई और एरिया के क्या होगा, लंबाई के तो समानुपात में चलेगा लेकिन एरिया के व्युत्क्रमानुपाती होगा। अगर आप लोग समानुपाती का चिन्ह हटाओगे तो उस समय एक नई चीज़ आएगी जिसका नाम होगा रो। ये ध्यान में रखना, इसको बोला जाता है प्रतिरोधकता, ठीक है। और ये होगा अपनी चालक की लंबाई और ये होगा चालक का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये तो बात होगी अपने पास एक रेजिस्टेंस होगा, उसका फार्मूला क्या बनेगा। और अगर आपसे यूनिट पूछ ले, मात्रक पूछ ले, तो प्रतिरोध का मात्रक ध्यान में रखना ओम होगा। और इसका सिंबल अगर पूछ ले मात्रक का, तो इसका सिंबल बनेगा इस तरीके से। अब यहाँ से देखिए कि आपके पास जो रजिस्टर है, ठीक है, वो धारा के मार्ग में अवरोध पैदा कर रहा है। अब यहाँ से देखिए, एक तो आपके पास आर है, एक अपने पास है रो है, ठीक है। तो अब अपने बात करेंगे इस रो के बारे में कि जो रो जो होता है वो क्या चीज़ होती है। देखो तो प्रतिरोध धारा के मार्ग में अवरोध पैदा करेगा, इसको बोलेंगे रजिस्टिविटी, ठीक है, या इसका नाम होता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, यानी कि हिंदी में इसका नाम होगा प्रतिरोधकता, या इसको बोलेंगे विशिष्ट प्रतिरोध। अब ध्यान में रखना, इसकी दो डेफिनेशन बनेगी, दोनों डेफिनेशन पेपर के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों से आप लोग एक मात्रक भी बनाएंगे अपने, उसको भी देखेंगे। तो सबसे पहली चीज़ देखिए, अगर मैं यहाँ से फार्मूला निकालता हूँ रेजिस्टेंस का, तो आर बराबर आपने पढ़ा रो एल अपॉन में, तो यहाँ से अगर मैं रो निकालूंगा तो मेरे पास ये बनेगा। अगर मैं काम क्या करता हूँ, एरिया का एक मीटर का स्क्वायर ले लेते हैं, क्योंकि एम के एस प्रणाली है तो मीटर स्क्वायर लेना पड़ेगा, और लंबाई को अगर मैं क्या ले लेता हूँ, एक मीटर, ठीक है। तो उस कंडीशन के अंदर देखो क्या होगा, तो उस कंडीशन के अंदर आपका ये जो, ठीक है, इस कंडीशन के अंदर आपका आर जो होगा वो रो के बराबर होगा। मतलब अपने यहाँ से देखें तो रो बराबर क्या बनेगा अपने पास, आर के बराबर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी आपके पास कंडक्टर है, आपने उसकी ये जो लंबाई है वो फिक्स कर दी, एरिया फिक्स कर दिया एक, और उस कंडीशन के अंदर यहाँ इसके टर्मिनलों पर जो प्रतिरोध मापोगे वही उसका क्या कहलाएगा, रेजिस्टेंस कहलाएगा, विशिष्ट प्रतिरोध। यानी कि विशिष्ट प्रतिरोध बोल दो या उसको क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता। मतलब क्या होगा, देखो जैसे ये है अपने पास, ठीक है, तो अब आपने काम क्या किया, जो एरिया है वो एक मीटर का स्क्वायर ले लिया और जो लेंथ है वो कितनी ले ली, एक मीटर। इस समय इसका जो आर होगा उसी को अपने क्या बोलेंगे, रो, ठीक है। यानी कि इस कंडीशन के अंदर आपका आर और रो बराबर होगा। इसका मतलब पहली डेफिनेशन क्या बनेगी, तो यहां से इसकी पहली जो डेफिनेशन बनेगी वो देखो क्या बनेगी कि इकाई लंबाई और इकाई अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाले चालक का प्रतिरोध, यानी कि वाले चालक का क्या होगा, आर, उसका क्या कहलाता है, रो कहलाता है। रो कहलाने का मतलब ये होगा उसका विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। यानी कि आपने लेंथ को फिक्स कर दिया, उसका एरिया का फिक्स कर दिया, अब उसका जो रेजिस्टेंस होगा उसी को अपने क्या बोलेंगे, रजिस्टिविटी या विशिष्ट प्रतिरोध। दूसरी डेफिनेशन देखो क्या बनती है, आपको देखो एक घन दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, ये ए और ये मान लेते हैं क्या है, बी है, ठीक है। तो कोई भी जो रेजिस्टेंस होगा या कोई भी जो एक घन होगा, उस घन के जो विपरीत फलक जो होंगे या विपरीत पृष्ठ जो होंगे, उनके बीच के अंदर जो मापा गया रेजिस्टेंस होगा वो उसका क्या कहलाता है, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। यानी कि किसी घन के विपरीत पृष्ठों के बीच मापा गया प्रतिरोध, मापा गया आर, उसका क्या कहलाता है, रो कहलाता है। यानी कि उसका क्या कहलाएगा, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। तो यहाँ से ध्यान में रखना कि प्रतिरोधकता की अगर मैं बात करूँ या प्रतिरोध के बारे में बात करूँ तो दोनों एक ही चीज़ है, लेकिन ध्यान में रखना प्रतिरोध होगा जब उसकी लेंथ फिक्स नहीं होगी, उसका एरिया फिक्स नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आप लोग इसकी विशिष्ट चीज़ के बारे में बात करोगे, विशेष चीज़ के बारे में बात करेंगे, तो उस कंडीशन के अंदर ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी पड़ेगी, फिक्स करनी पड़ेगी। अब यहाँ से देखो इसका मात्रक देखते हैं, प्रतिरोधकता की अगर मैं क्या करूँ, मात्रक के बारे में बात करूँ तो यहाँ से देखो अभी मैंने बताया था रो बराबर होगा वो आपका आर इंटू ए होगा, उनमें क्या आएगा एल। तो अगर मैं यहाँ इसकी यूनिट लिखूं तो इसकी बनेगी ओम और इसका बनेगा अपने पास एरिया जो होगा वो मीटर का स्क्वायर होगा, लंबाई सीधी मीटर में आएगी। जब आप लोग इसको काटेंगे तो ये बनेगा आपका ओम इंटू मीटर, ठीक है। इसके अलावा ध्यान में रखना ओम इंटू मीटर नहीं दिया तो ओम इंटू आपको क्या लिखना पड़ेगा, सेंटीमीटर। तो प्रतिरोधकता जो होगी अगर मैं बात करूं तो प्रतिरोधकता इकाई लंबाई और इकाई अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल जो चालक होगा उसका रेजिस्टेंस ही उसकी प्रतिरोधकता कहलाती है। मात्रक ओम इंटू मीटर में होगा या ओम इंटू सेंटीमीटर के अंदर होगा, ठीक है। उसके बाद में देखो एक चीज मैं आपको यहाँ से एक चीज और बताता हूँ। देखो जो आपके पास ये रेजिस्टेंस था इसकी अगर मैं बात करूं किन किन बातों पर ये डिपेंड करेगा। देखो प्रतिरोध की डिपेंडेंसी अगर मैं अपने बात करते हैं, ठीक है, तो एक तो आपको ध्यान में चल चुका होगा कि आर जो होगा वो लंबाई पर डिपेंड करेगा, किस पर करेगा, चालक की लंबाई पर, यानी कि आर जो होगा वो एल के समानुपात में चलेगा। दूसरा ध्यान में रखना चालक का क्या होगा, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, तो ये जो होगा वो एरिया के क्या चलेगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। तीसरा करेगा जो चालक जो होगा, चालक का व्यास या क्या बोल दो त्रिज्या, ठीक है। अब ध्यान में रखना जो रेजिस्टेंस होगा वो त्रिज्या के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा और व्यास के भी वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। फिर ध्यान में रखना एक डिपेंड करेगा चालक की प्रकृति कि चालक जो होगा वो तांबे का है, सोने का है, किसका है, ठीक है। एक डिपेंड करेगा तापमान पर। तापमान वाला आपने कंसेप्ट पढ़ा होगा कि तापमान बढ़ाओगे घटाओगे तो एनटीसी पीटीसी आपने पढ़ा होगा, तो इसी चीज़ के अंदर रहेगा। अब यहाँ से देखिए इस कंसेप्ट को समझते हैं। देखो कोई भी जब चालक आप लोग लेंगे तो उस कंडीशन के अंदर ध्यान में रखना उसका ये जो वाला भाग जो होता है, ये जो भाग होता है, ठीक है, ये जो वाला भाग आपको दिखाई दे रहा है, ये हमेशा ध्यान में रखना क्या होता है, एक वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होगा। जब ये वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होगा तो एरिया जो होगा वो आएगा पाई आर का स्क्वायर। जब आप लोग व्यास लेंगे तो उस कंडीशन के अंदर ध्यान में रखना व्यास होगा वो त्रिज्या का आधा होगा, सॉरी जो त्रिज्या जो होगी वो व्यास का आधा होगा, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक त्रिज्या होती है और यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा व्यास होगा। इसको मैं लिख देता हूँ आर, और ये यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या बनेगा आपका डी, ठीक है। तो जब आप लोग इसको यहाँ रखेंगे तो ए बराबर आएगा पाई आर की जगह रखेंगे डी, डी का बढ़ जाएगा स्क्वायर, नीचे आएगा दो का चार। तो तब ध्यान में रखना आर का यहाँ स्क्वायर बनेगा और डी का भी क्या बनेगा, स्क्वायर बनेगा। यानी कि जब भी त्रिज्या और या व्यास के बारे में बात आएगी तो उनका स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती का अनुपात चलेगा। उसके बाद में देखिए रेजिस्टेंस होगा वो किन बातों पर डिपेंड नहीं करता, यानी कि रेजिस्टेंस होगा वो किन बातों पर डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। तो पहली चीज तो देखिए, एक तो डिपेंड नहीं करेगा चालक का वेट पर, यानी कि अगर कोई चालक हल्का है या भारी है तो उसका वेट जो होगा इस चीज़ का निर्धारण नहीं करेगा कि, कि वो, जो है वो उसका प्रतिरोध कम होगा या उसका प्रतिरोध क्या होगा, ज़्यादा होगा। दूसरा देखो, दूसरा आएगा फ्रिक्वेंसी, आवृत्ति। आवृत्ति जो होगा इस बात पर भी ध्यान में रखना रेजिस्टेंस डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि आर जो होगा वो रो एल अपॉन में ए होता है। लेकिन ध्यान में रखना कुंडली या संधारित्र का जो प्रतिरोध होगा वो जरूर डिपेंड करता है, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। दोनों के अंदर फ्रिक्वेंसी आती है, लेकिन रेजिस्टेंस वाला जो पार्ट है उसमें कभी भी फ्रिक्वेंसी नहीं आती, ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। तीसरा ध्यान में देखो क्या आएगा, तीसरा आएगा वोल्टता।
या ईएमएफ। आप लोग देखो घरों के अंदर जैसे मान लेते हैं कि लैंप है, सप्लाई फुल आ रही है, लैंप पूरा चलेगा, लेकिन अगर वोल्टेज कम होती है तो लैंप कम जलता है। इसके पीछे रीजन क्या है कि उसका रेजिस्टेंस चेंज हुआ नहीं, वोल्टेज कम हुई तो धारा भी कम होगी, जब धारा कम होगी तो लैंप अपने आप क्या होगा, कम जलेगा। तो ये ध्यान में रखेंगे। इसके बाद में आता है उसकी शेप है, ठीक है, यानी कि क्या है कि आकृति है, ठीक है। अगर आपको कभी दे दे आकार, तो आकार ध्यान में रखना, उसका एरिया जो होगा ये होगा, ध्यान में रखेंगे। शेप का मतलब देखो क्या होगा, अगर कोई भी चालक है, ठीक है, उसकी कोई भी शेप है, जैसे ये मान लेते हैं ये है इस तरीके से, कोई मर्जी शेप है, लेकिन अगर इसका एरिया सेम है, अगर ये एरिया सेम होगा इसका, अगर इसका एरिया सेम है, इसका ए वन मान लेते हैं, इसका ए टू मान लेते हैं, इसका ए थ्री मान लेते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन के अंदर आर वन, are to और आर थ्री तीनों बराबर होंगे। मतलब ये जो शेप होगी ये निर्धारण नहीं करेगी कि उसका प्रतिरोध कम होगा या ज़्यादा होगा। बस ध्यान में रखना, ये जो शेप इसलिए लेते हैं ताकि इसके बंडल आसानी से बना सकते हैं, कंड्यूट पाइपों में इसको आसानी से खींचा जा सकता है, तो इन वजह से इनका निर्माण किया जाता है। तो ये तो था अपने पास रेजिस्टेंस। तो ध्यान में रखेंगे, पहली चीज़ तो रेजिस्टेंस एक ऐसी युक्ति है जो धारा जो प्रवाह जो होता है उसके अंदर मान में कमी करता है, और इसका गुण को रेजिस्टेंस बोलेंगे, युक्ति का रजिस्टर नाम होगा, रेजिस्टेंस के प्रतिरोध के सिंबल ध्यान में रखेंगे, फिर इसका फार्मूला मात्रक किस बात पर डिपेंड करेगा और किस बात पर डिपेंड नहीं करता। उसके बाद में था रजिस्टिविटी। रजिस्टिविटी ध्यान में रखना, दो परिभाषा याद रखेंगे। पहला तो इकाई लंबाई और इकाई अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाला चालक जो होगा उसका रेजिस्टेंस, उसका प्रतिरोधकता कहलाती है। या कोई भी घन होगा उसके जो विपरीत फलक होंगे उसके बीच में जो प्रतिरोध मापेंगे वो उसका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या विशिष्ट प्रतिरोध कहलाएगा। मात्रक अगर अपने बात करें तो ध्यान में रखना ओम इंटू मीटर या ओम इंटू सेंटीमीटर। अब अगर आपसे पूछ ले कि रोज होगा, रो की निर्भरता, देखो रेजिस्टेंस जिन बातों पर डिपेंड कर रहा था उनमें से दो बातें आपको यहां से निकालनी पड़ेगी। दो बातें कौन सी निकालनी है, देखो आपने जब प्रतिरोधकता जब बात की प्रतिरोधकता की, तो उस कंडीशन के अंदर आपने दो चीजों को फिक्स कर दिया, एक तो उसकी लंबाई और एक इसका एरिया। तो आपके पास दो चीजें बचेगी, एक तो तापमान बचेगा, एक इसका बचेगा उसका प्रकृति, यानी कि वो तांबे का है चांदी का है किसका है। तो यहां से अगर मैं रो के बारे में बात करूं तो दो बातों पर डिपेंड करेगा, एक तो किस पर करेगा, चालक की प्रकृति पर, और दूसरा अगर आपसे पूछ ले वो करेगा तापमान पर, ठीक है। जब आपका टेम्परेचर चेंज होगा तो उस छोटे से टुकड़े का भी रेजिस्टेंस क्या होगा, चेंज होगा, ठीक है। तो अपने पास देखो ये इस तरीके से है, तो ये मान लेते हैं मेरे पास सिल्वर है यानी कि चांदी है, और ये मान लेते हैं कॉपर है, ये अपने पास गोल्ड है, और ये अपने पास कौन सा है, एल्यूमिनियम, ठीक है। अगर इन सारों के अगर अपने बात करें तो सबका लंबाई चौड़ाई सब कुछ सेम है, टेम्परेचर भी सेम है, तो उस कंडीशन में ध्यान में रखना सिल्वर की जो प्रतिरोधकता होगी वो होती है आपको ध्यान में रखना एक पॉइंट चौंसठ, इसकी अगर मैं बात करूँ तो होती है एक पॉइंट सात तीन दो, ठीक है। इसकी जो होगी वो दो पॉइंट चौवालीस होगी और इसकी जो होगी वो दो पॉइंट आठ सिक्स होगी। इन सारों के अंदर ध्यान रखना दस की पावर माइनस आठ ओम इंटू मीटर चलते हैं। चार कंडक्टर है, चारों की विशिष्ट प्रतिरोधकता आपको ध्यान में होनी चाहिए, ठीक है। तो ये अब बात आती है कि ये किस बात पर डिपेंड नहीं करेगा, वो बातें आपकी सारी चीज़ें यहाँ आ गई, ठीक है। उसमें दो चीज़ें आपको थोड़ा सा और ध्यान में रखना है, एक तो लंबाई पर डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि आपने लंबाई फिक्स कर दी, एरिया भी अगर आपने देखो फिक्स कर चुके हैं तो इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान में रखना। अगला देखो, अब तुम्हारे पास देखो जो रजिस्टिविटीज होती है अपने पास प्रतिरोधकता जो होती है, तो इसका जो निर्धारण करेंगे वो बीस डिग्री तापमान पर करते हैं, ठीक है। जैसे मैं एक कंडक्टर लेता हूँ जिसका नाम है चांदी, चांदी को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, सिल्वर। चांदी की जो प्रतिरोधकता होती है वो ये होती है, ठीक है, ओम इंटू मीटर। अब एक चीज़ ध्यान में रखना कि इसको सेंटीमीटर में भी आप लोग चेंज कर सकते हो, इसको मीटर से माइक्रो में भी लाया जा सकता है, मतलब सब कुछ चेंज कर सकते हो। तो बारी बारी से मैं तीनों चीज़ें आपको दिखाऊंगा। देखो ये अगर अपने पास ये एक पॉइंट चौंसठ इंटू दस की पावर माइनस आठ ओम इंटू मीटर, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो सौ सेंटीमीटर आएगा। सौ सेंटीमीटर का मतलब ये होगा दस की पावर दो। अगर आप लोग इन दोनों की पावर को जब ऐड करेंगे तो उस कंडीशन के अंदर आपको जो डाटा मिलेगा वो ये मिलेगा, और ये माइनस का छः आपको पता है क्या होता है, माइक्रो।
माइनस का छः आपके पास क्या होगा, माइक्रो होगा। तो ये चीज़ पहली चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगर वो माइनस की पावर छः, माइनस की आठ दे रहा है तो मीटर में किस तरीके से आएगा, और माइनस का सेमी में अगर दे रहा है तो किस तरीके से आएगा, ठीक है। अब यही पावर जो है आपके पास, इसको मैं अगर मैं चेंज करूँ सेमी में सीधा मीटर में रख के चेंज करता हूँ तब देखो क्या होगा। तो मैंने लिखा एक पॉइंट चौंसठ इंटू दस की पावर माइनस आठ था, तो इसको मैं लिख देता हूँ माइनस छः इंटू माइनस का दो ओम इंटू मीटर। अब एक बात बताइए कि माइनस का जो छः ये माइक्रो अभी भी माइनस का दो मतलब भाग में सौ होगा। एक पॉइंट चौंसठ को अगर मैं सौ से भाग दूंगा तो ये पॉइंट यहाँ चलकर इधर आएगी, तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी ये। इसको लिखेंगे माइक्रो, इसको लिखेंगे ओम, और आगे आपके पास पड़ा है मीटर, तो वो ये हो गया चेंज, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे। तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ से दिमाग में रखना है, किस तरीके से भी सवाल को पूछा जा सकता है। तो देखो अब बारी बारी से अपने पास जितने भी जो कंडक्टर हैं उन सब की अपने रजिस्टिविटी देखेंगे यहाँ पर। तो देखो सबसे पहले मैं यहाँ से आपको याद करवाता हूँ। देखो चार को एक साथ याद करना है, देखो फिर आपका सारा काम हो जाएगा। तो सबसे पहले देखो अपने पास है चांदी, चांदी का आपको याद रखना है एक पॉइंट चौंसठ। दूसरा आपका याद रखना है तांबा, तांबे की जो होती है वो ध्यान में रखना एक पॉइंट थोड़ी सी ज़्यादा होगी सेवन थ्री। फिर आएगा आपके पास सोना, सोना तीन नंबर पर आता है, ध्यान में रखना। और चौथा जो आएगा आपके पास एल्यूमिनियम, इसका आएगा दो पॉइंट चौवालीस और इसका आएगा दो पॉइंट छियासी। ये चार आपको मेजर डाटा याद रखने, इसके बाद के जितना भी डाटा वो आपको याद करवा दूंगा। और पेपर के अंदर यहाँ से सवाल आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, ज़्यादातर तांबे का ही पूछा जाता है, ठीक है। अब देखो एल्यूमिनियम के बाद में आता है टंगस्टन। टंगस्टन जो होगा इसका आएगा पाँच पॉइंट पाँच आठ। अब ये ध्यान में रखना, इन सब के आगे माइनस आठ वाला जो पावर है ये चल ही रहा है अभी तक, ये जो माइनस का आठ है ये सभी के अंदर चल रहा है। टंगस्टन के अंदर देखो, टंगस्टन के अंदर कितने वर्ड है, एक दो तीन चार और पाँच, तो यहाँ भी पाँच आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में आता है जिंक, जिंक का आएगा छः। अब देखो जिंक को जब आप लोग लिखें तो ऐसे लिखते हैं, और इसकी यहाँ से इस गुंडी को यहाँ से घुमा दो, जैसे ही घुमाएंगे तो कैसे दिख रहा है, छः दिख रहा है, तो याद रह जाएगा जिंक का कितना होगा छः। जिंक के बाद में एक आएगा अपने पास निकल। देखो घर से आप लोग कब निकलोगे, या तो सात बजे निकलोगे या आठ बजे निकलोगे। कई बार स्कूल सात बजे लगेगा, कई बार आठ बजे लगेगा, या शाम को घर से कब निकलते हो, ठीक है, घूमने के लिए तो सात आठ बजे। तो याद रखेंगे सात आठ बजे निकलेंगे तो कितना आएगा, सात पॉइंट आठ, ठीक है। उसके बाद में आएगा टिन। सपोज करो कि कोई लड़की है जिसका नाम टीना है, तो आप लोग ये सोचो कि टीना साढ़े ग्यारह साल की है। साढ़े ग्यारह का मतलब क्या हो जाएगा, टीना के साढ़े ग्यारह साल की है तो ग्यारह पॉइंट कितना आ जाएगा, पाँच। उसके बाद में आ जाएगा सीसा, ठीक है। सीसा ध्यान में रखना, दो बार देखेंगे और दो बार देखने के बाद भी आपका कुछ नहीं बनेगा तो इसका आएगा बीस पॉइंट छः, ठीक है। शीशे को दो बार देखना है, दो बार देखने के बाद ही कुछ नहीं होगा। घर से जब बाहर निकलोगे आप लोग, कोचिंग में जाओगे, कहीं भी जाओगे तो शीशे को दो बार देखेंगे, याद रह जाएगा। उसके बाद में देखो शीशा के बाद में एक आएगा मैग्नीन, एक आएगा आपका यूरेका और एक आपका आएगा पारा। इन तीनों को एक साथ याद रखें। देखो यूरेका को जब आप लोग लिखेंगे तो ऐसे लिखते हो, तो ये आपको जो शेप दिखाई दे रही है चार दिखाई दे रही है और ये दिखाई दे रहा है नौ, तो चार और नौ यानी कि फोर्टी नाइन यहाँ लिखेंगे। फोर्टी नाइन का डबल करेंगे तो नाइन्टी एट होगा, फोर्टी नाइन में से आधा माइनस करेंगे तो अड़तालीस पॉइंट पाँच होगा, यहाँ से याद रह जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आता है नाइक्रोम, तो नाइक्रोम का याद रखना एक सौ आठ पॉइंट कितना होगा, पाँच, ठीक है। और इसके अलावा एक आता है कार्बन, कार्बन का आता है लमसम तीन हज़ार के आसपास होगा, सबसे ज़्यादा इसी का होगा। एक चीज़ और याद रखना, लोहा, ठीक है। कई बार आपने सुना होगा कि लोहे पे लकीर, लोहे के लकीर का मतलब हो गया सौ परसेंट सच्ची बात, तो आपको सौ परसेंट से कम करना है तो नौ पॉइंट आठ कर देना है, नौ पॉइंट आठ नहीं आएगा, नाइन्टी एट आएगा, सॉरी, ठीक है। तो लोहे पर लकीर का मतलब हो गया पक्की बात या सच्ची बात, सच्ची बात का मतलब हो गया सौ परसेंट उसने सही बोला है, सौ से आप लोग क्या करेंगे, कम करेंगे, कितना आएगा, अठानवे। तो ये अपने पास है चांदी, तांबा, सोना, एल्यूमिनियम, टंगस्टन। तो देखो चांदी शुरू के चार याद रखने पड़ेंगे, पांच, टंगस्टन में पांच अक्षर है तो पांच पॉइंट समथिंग आएगा। जिंक के अंदर ध्यान में रखना, जड़ लिखोगे तो जिंक छः बनेगा। फिर टीना साढ़े ग्यारह साल के, निकलना सात आठ बजे है। यूरेका के अंदर फोर्टी नाइन बनेगा आपका, और यूरेका और मैग्नीन की प्रतिरोधकता लगभग सेम होती है तो कम कर देना। पारा आधा कर उसका डबल हो जाएगा। लोहे पर लकीर मतलब पक्की बात या सच्ची बात, पक्की बात का मतलब हो जाएगा सौ परसेंट आपने सही बोला है तो उस कंडीशन के अंदर सौ परसेंट के आसपास होगा, मतलब आपको कितना करना है, नाइन्टी एट। फिर नाइक्रोम का ध्यान में रखना एक सौ आठ होता ही है, और फिर इसका ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ से दिमाग में याद रखनी है।
तो ये तो बात होगी कि इनकी रजिस्टिविटी जो होगी वो किस तरीके से निकालेंगे अपने या किस तरीके से याद रखेंगे। अब यहाँ से देखो मैं एक चीज़ और बताता हूँ। देखो एक कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा, जैसे मान लेते हैं कि तांबे का जो प्रतिरोध होगा वो एल्यूमिनियम से कितना गुना है। जैसे मान लेते हैं अपने को बोल दिया कि तांबे का रेजिस्टेंस तो आर कॉपर आर एल्यूमिनियम, ठीक है। कॉपर का रेजिस्टेंस के सामने या रेजिस्टिविटी के सामने कॉपर की रखेंगे कितना आएगा, एक पॉइंट सात दो दस की पावर माइनस आठ तो हो ही जाएगा, या तीन लिखो एक ही बात है। और इसकी लिखेंगे दो पॉइंट कितना आएगा, छियासी। अब आपको कुछ नहीं करना, एक पॉइंट सात दो के बाद में पॉइंट के बाद में दो संख्या तो एक सौ बहत्तर बनेगा, पॉइंट के बाद में दो संख्या तो कितना बनेगा, दो सौ छियासी, ठीक है। अब एक सौ बहत्तर दो सौ छियासी, एक सौ बहत्तर को आधा करेंगे तो कितना बनेगा, देखो आठ और छः दूनी बारह, छियासी बनेगा। इसको करेंगे तो एक चार और तीन, ठीक है। तो छियासी को एक सौ तिरालीस से भाग दे के देखते हैं कितना आता है। जीरो करेंगे तो यहाँ का जीरो, छः अठारह हासिल बचेगी एक, छः चौक चौरासी, एक पिचासी, ठीक है। तो कितना जाएगा, छः पर जाएगा और फिर बचेगा साठ, दो बचेगा, फिर जीरो जीरो, फिर रहेगा लमसम एक। तो एक बात पता चल रही है, देखो इसका जब मैं करूँगा तो इसका लमसम आएगा साठ पॉइंट छः, ठीक है। तो भाग दे के देखेंगे तो इस कंडीशन के अंदर देखो आपको एक चीज़ मिलेगी कि आर कॉपर है और एक आर एल्यूमिनियम है। इसको जब आप लोग करके देखेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी जीरो पॉइंट छः जीरो छः के आसपास आएगी, इंटू आएगा आर एल्यूमिनियम। परसेंटेज के अंदर वैल्यू चेंज करेंगे तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा साठ पॉइंट छः के आसपास। लमसम ध्यान में रखना कि कॉपर का जो रेजिस्टेंस होगा वो एल्यूमिनियम के रेजिस्टेंस का लगभग कितना होगा, साठ परसेंट होगा, बहुत कम होता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे। तो ये तो बात होगी रजिस्टिविटी की। अब दो चीज़ों के बारे में और बात करेंगे, एक तो बात करेंगे कंडक्टेंस के बारे में, एक आएगा कंडक्टिविटी, ठीक है। दोनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। देखो तो पहला जो आएगा वो आएगा कंडक्टेंस, इसको हिंदी में बोला जाता है चालकता, ठीक है। देखो कोई भी जो कंडक्टर होगा उसके अंदर दो चीज़ें होगी, एक तो वो गुण होगा जो उसको धारा का मार्ग में रोकेगा, धारा को रोकने का काम करेगा, उसका अवरोध पैदा करेगा, अवरोध पैदा करेगा तो उसकी स्पीड कम होगी, इलेक्ट्रॉनों की गति। एक वो गुण होगा जो उसको बहने का प्रवाह का क्या करेगा, गुण प्रदान करेगा। मतलब क्या होगा यहाँ पर, कंडक्टेंस क्या चीज़ होती है कि कंडक्टेंस किसी भी कंडक्टर का वह गुण होगा जो उसको धारा प्रवाह में क्या करेगा, सहायता करता है, या जिसकी वजह से उसकी करंट फ्लो होती है। तो यहाँ से इसकी मैं अगर बात करूँ तो दो डेफिनेशन बनेगी। पहली डेफिनेशन क्या बनेगी कि धारा प्रवाह का गुण है, धारा प्रवाह का क्या होगा, गुण होगा, उसको अपने बोलेंगे कंडक्टेंस। दूसरा देखो क्या होगा कि देखो प्रतिरोध का काम क्या था, प्रतिरोध का काम था धारा को बहने से उसमें अवरोध पैदा करना, लेकिन इसका काम क्या है, बहने का गुण प्रदान करना। इसका मतलब ये हुआ, ये उसके उल्टा चल रहा है, उल्टा चलने का मतलब ये हुआ किसका व्युत्क्रम, प्रतिरोध का व्युत्क्रम। तो अब यहां से देखो, अब इसके सूत्र के बारे में बात करेंगे। देखो पहला सूत्र तो आप लोग यहां से निकालेंगे, जब आप लोग यहां से निकालेंगे तो इसका सूत्र बनेगा क्या, देखो G बराबर बनेगा वन अपॉन में आर। दूसरा फार्मूला क्या बनेगा, तो G बराबर होगा वन अपॉन में आर की जो वैल्यू होगी रो एल बटा वाला ए कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ये आ जाएगा नीचे ऊपर ही। फिर ध्यान में देखो तुम्हारे को पता है कि आर बराबर जो होता है वो वी बटा में आर, वी बटा आई होगा, वी तो नीचे रह जाएगा, बटा वाला आई कहाँ चला जाएगा, ऊपर। तो यहाँ तीन फार्मूले आपके पास एकदम सेट है। तो ये ध्यान में रखेंगे इसके बारे में, कंडक्टेंस के बारे में, रेजिस्टेंस का व्युत्क्रमानुपाती होगा, उसका गुण वो होगा जो धारा प्रवाह का क्या करेगा, ठीक है, सुगमता प्रदान करेगा। अब आ जाओ यूनिट के ऊपर, मात्रा के ऊपर। देखो यूनिट्स की, देखो अगर मैं बात करता हूं तो यूनिट देखो एक तो ध्यान में रखेंगे महो, ठीक है, रेजिस्टेंस का उल्टा जो क्या होता है मही होता है, और रेजिस्टेंस को आप लोग उल्टा पढ़ के देखो, रेजिस्टेंस का क्या होता है ओम, जब इसको उल्टा पढ़ेंगे तो ऐसे लिखा जाएगा महो, ठीक है। तो इसका मतलब पहला इसका क्या बनेगा महो, और महो रेजिस्टेंस का सिंबल ऐसे बनता था, इसका उल्टा बनेगा तो ऐसे बन जाएगा उल्टा, ठीक है। दूसरा देखो, दूसरा जो बनेगा वो बनेगा साइमन, क्योंकि प्रतिरोध के अंदर ओम का जो नियम है उसके अंदर पूरा नाम होता है जॉर्ज साइमन ओम, तो जॉर्ज साइमन, साइमन बनेगा इसका और ओम बनेगा उसका, तो यहाँ आ जाएगा। फिर तीसरा देखो, इसका मात्रक ओम बनेगा तो एक बटा ओम बनेगा, या इसको क्या लिखोगे प्रति ओम, ठीक है, या एक मात्रक इसका बनेगा ओम इनवर्स। तो ये ध्यान में रखेंगे। तो ये इसके मात्रक बनेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो किसी कंडक्टेंस का वो गुण होगा जिसकी वजह से होगा। अब यहाँ से देखिए, अगर मान लेते हैं अपने को जैसे दे दिया कि कोई सर्किट है, जैसे मान लेते हैं और ये मान लेते हैं वोल्टेज है, इसकी वैल्यू दे दी आपको 10 वोल्ट और यहाँ से करंट दे दी आपको 2 एम्पियर, और आपको ये बोलेगा इस प्रतिरोध की चालकता या कंडक्टेंस कितना है, चालकता, ठीक है। तो आपको पता है कि जो जी जो होगा वो वन अपॉन में आर होगा, यानी कि अपने सीधा कर सकते हैं आई अपॉन में वी. आई की वैल्यू कितनी है दो, वोल्टेज दस है, तो जीरो पॉइंट दो आगे क्या लिखेंगे साइमन। तो यहाँ से ऐसे कर सकते हो, ठीक है। ये आपको रेजिस्टेंस, ठीक है, रेजिस्टेंस दिया होगा तो डायरेक्ट आप लोग कर सकते हो, तो ये ध्यान में, या आपको एरिया दे, रो दे, एल दे, तो आप लोग यहाँ से तो ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। उसके बाद में देखो कंडक्टेंस के बाद में एक चीज़ और आती है, कंडक्टेंस देखो किन बातों पर डिपेंड करेगा, तो बातें वही है जिन बातों पर रेजिस्टेंस करेगा, लेकिन ध्यान में रखना लंबाई बढ़ने पर वहाँ प्रतिरोध बढ़ रहा था तो यहाँ कंडक्टेंस घटेगा, इतना ही चेंज होगा, ठीक है। अगला है कंडक्टिविटी, या इसको बोलेंगे स्पेसिफिक कंडक्टेंस। देखो जिस तरीके से आपने कंडक्टर रेजिस्टेंस या रजिस्टिविटी की डेफिनेशन निकाली थी, उसी तरीके से इसका होगा कि इकाई लंबाई और इकाई अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाले चालक की जो कंडक्टेंस होगा वही उसको क्या कह लेते हैं, कंडक्टिविटी। या दूसरा जो रजिस्टिविटी थी उसका व्युत्क्रमानुपाती। तो यहाँ से देखिए इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी, रो का व्युत्क्रमानुपात, ठीक है। इसका मतलब यहाँ से इसका जो फार्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, सूत्र जो बनेगा वो क्या बनेगा, तो यहाँ से बनेगा सिग्मा बराबर बनेगा वन अपॉन में रो, सिग्मा बराबर इसका जो बनेगा वो देखो क्या बनेगा, आर इंटू ए बटा वाला एल कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे। अब बात आती है इसकी यूनिट की, यानी कि मात्रक की। तो इसका मात्रक आप लोग यहाँ रखेंगे तो इसका मात्रक बनेगा एक बटा में ओम। तो इसको दो तरीके से लिख सकते हो, एक बटा ओम को क्या लिखेंगे, ए ओम इनवर्स, एक बटा मीटर को क्या लिखेंगे, मीटर इनवर्स। ये पहला मात्रक। दूसरा देखो, दूसरा मात्रक देखो, एक बटा ओम को क्या लिखेंगे, महो, और ये भाग वाला मीटर उसको अभी छोड़ दो आप लोग, तो इसका बनेगा ये महो प्रति मीटर। तीसरा देखो, महो की जगह क्या लिख सकते हो, साइमन, और नीचे महो पढ़ाई है और मीटर पढ़ाई है, इसको वैसे ही छोड़ दो, ठीक है। या एक बटा ओम का मतलब होगा प्रति ओम और प्रति मीटर, ऐसे भी लिख सकते हो। तो इसको क्या लिख सकते हो, प्रति ओम, और क्या लिखोगे, प्रति मीटर। तो ये ध्यान में रखेंगे अपने पास कंडक्टेंस कंडक्टिविटी होगा। अब बात आती है कि कंडक्टिविटी किन बातों पर डिपेंड करती है, तो कंडक्टिविटी उन्हीं बातों पर डिपेंड करती है जिन बातों पर आपका रेजिस्टेंस डिपेंड कर रहा था। ठीक है, बस बात इतना ही है कि वो बढ़ेगा तो ये घटेगा। I S E S, I S E S का मतलब होगा इंडियन अनील्ड कॉपर स्टैंडर्ड, भारतीय अनिलीकृत तांबा मानक। अब इसके आधार पर ध्यान में रखना, इन्होंने काम क्या किया है कि तांबा जो है, इस तांबा को क्या माना, सौ परसेंट क्या माना है, चालक, यानी कि इसको क्या माना है, मानक। मानक चालक माना है कि इसको तांबे को क्यों माना है, क्योंकि तांबे से आप लोग बाकियों की तुलना करेंगे इस वजह से। ठीक है, तो यहां से देखिए मेरे पास देखो, अपने पास देखो, अपने पास क्या है, अपने पास है चांदी। तो चांदी के लिए मैं सिग्मा निकालूंगा तो एक बटा रो करना पड़ेगा। चांदी का जो आएगा एक पॉइंट चौंसठ इंटू दस की पावर माइनस आठ आएगा। अब मेरे पास ध्यान रखना माइनस का आठ ऊपर जाएगा तो प्लस का आठ बनेगा, एक बटा चौंसठ भाग में है। ठीक है, जब आप लोग इतनी इतनी वैल्यू को भाग देंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट साठ चौरानवे पचानवे के आसपास आएगी, और ये माइनस के आठ ऊपर जाके प्लस के आठ बन जाएगी, यही होगा। अब एक चीज देखो, ये प्लस की आठ पावर इसको मैं तोड़ूंगा, तोड़ूंगा क्या, एक तो छह बनाऊंगा और एक बनाऊंगा दो। जब मैं इसकी पावर बनाऊंगा दो, ये तो इस कंडीशन के अंदर ये पावर यहां से चलकर इसको यहां बना देगी, तो साठ पॉइंट चौंसठ के आसपास बनेगा। तो साठ पॉइंट चौंसठ के आसपास का मतलब हो जाएगा इकसठ, और ये पावर प्लस की छः, तो इसको क्या लिख सकते हो अपने महो मेगा, और इसकी यूनिट क्या होती है, महो प्रति मीटर। तो चांदी की जो कंडक्टेंस निकलेगी, कंडक्टिविटी निकलेगी, वो इकसठ महो मेगा महो प्रति मीटर होगा। इसी तरीके से अगर मैं आपको सबकी बताता हूँ, चारों की आपको याद रखना है, चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम और सोना, इन चारों की आप लोग याद रखना है। बाकी किसी की अगर निकालनी तो आप लोग ऐसे निकाल सकते हो। इसका मैंने निकाला था एक पॉइंट चौंसठ इंटू दस की पावर माइनस आठ था। इसको कैलकुलेशन करेंगे तो लमसम इकसठ मेगा महो प्रति मीटर। इसका जब मैं निकालूंगा तांबे का, देखो तांबे का अगर आप लोगों को निकालना है तो इसका निकालेंगे एक पॉइंट सात दो इंटू दस की पावर माइनस आठ, ठीक है। तो इसका देखो कितना आएगा, इसका लमसम आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच आठ ऐसे करके कुछ आएगा, जीरो पॉइंट अट्ठावन के आसपास आएगा, ठीक है। और ये उसको करेंगे तो देखो आएगा दस की पावर आठ, जब इसको मैं तोड़ूंगा तो आएगा दस की पावर अट्ठावन बन जाएगा, ये बनेगा मेगा महो प्रति मीटर। ऐसे ही सोने का निकाल के देखेंगे तो सोने का जब निकालेंगे तो आएगा दो पॉइंट चौवालीस इंटू माइनस के आठ, कैलकुलेशन करके देखोगे लास्ट के अंदर तो ये आपके पास ये अट्ठावन है तो इसका लमसम आएगा आपके पास चौवालीस के आसपास आएगा, ठीक है। और एक आपके पास एल्यूमिनियम का जब निकालेंगे तो इसका करेंगे दो पॉइंट, तो यहाँ से इसकी जो वैल्यू आएगी आएगी पैंतीस मेगा महो प्रति मीटर। सारों के आप लोग यहाँ से क्या कर सकते हो, इनकी वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। तो चांदी, तांबा, सोना, एल्यूमिनियम सारी चीज़ें आप लोग यहाँ से सबकी निकाल सकते हो। अब एक कंसेप्ट और बताता हूँ, थोड़ा सा ध्यान से सुनना। अगर आपको परसेंटेज में निकालनी है, परसेंटेज में कंडक्टिविटी निकालनी है तो देखेंगे, देखो जैसे कई बार आप लोगों ने पढ़ा होगा कि अगर तांबे की चालकता जो होती है, सॉरी तांबे की चालकता जो होती है या एल्यूमिनियम की चालकता जो होती है वो तांबे की तुलना में कितना होता है, तो आप लोग पढ़ते हो साठ पॉइंट समथिंग, तो वही देखेंगे। देखो तो एल्यूमिनियम की क्या निकालनी है मेरे को, चालकता। दो तरीके बताऊंगा, दोनों से निकाल सकते हो। और नीचे आएगा तुम्हारे पास कॉपर की चालकता। चालकता हमेशा प्रतिरोधकता का उल्टा होगा, तो इसकी प्रतिरोधकता क्या थी ये लिखेंगे, माइनस की आठ पावर तो हट ही जाएगी, इसको निकाल दो। और इसकी कितना आएगा एक पॉइंट सात दो या सात तीन, ऊपर वाले आपस में गुणा होंगे, अंदर वाले आपस में गुणा होंगे तो आएगा एक पॉइंट सात तीन, नीचे आएगा दो पॉइंट छियासी। और ये मैंने आपको पीछे करके भी बताया था। तो यहाँ से देखो, ठीक है, तो यहाँ से देखो कि एल्यूमिनियम जो होगा एक कॉपर होगा, इन दोनों का जब आप लोग करेंगे तो लमसम आएगा साठ पॉइंट छः परसेंट, ठीक है। तो एल्यूमिनियम आएगा तुम्हारा लमसम साठ पॉइंट छः परसेंट ऑफ कितना आएगा कॉपर का।
इसी तरीके से किसी की भी निकाल सकते हो, तांबा चांदी किसी की भी कर सकते हो, किसी की भी। तो मैं यहाँ एक तरीका थोड़ा सा याद करवा देता हूँ, चांदी, तांबा, सोना और एल्यूमिनियम। अगर मैं यहाँ तांबे की मानता हूँ सौ परसेंट, क्योंकि तांबा जो है आपका स्टैंडर्ड कंडक्टर है, तो उस कंडीशन के अंदर ध्यान में रखना एल्यूमिनियम की तो आपने निकाल दी साठ परसेंट, साठ पॉइंट छः परसेंट, पेपर में या तो साठ मिलेगा, इकसठ मिलेगा। सोने की जब निकाल के देखें तो लमसम सत्तर आएगा, और इसकी जब निकाल के देखो तो लमसम एक सौ पाँच परसेंट आएगा। करके देखना आप लोग। तो ये ध्यान में रखेंगे रेजिस्टेंस के बारे में। तो रेजिस्टेंस किसी भी कंडक्टर का वो गुण होगा जो धारा प्रवाह में कमी करेगा, ध्यान में रखना। चार सिंबल याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। चार सिंबल कौन से याद रखेंगे, देखो आर रेजिस्टेंस का है, जी कंडक्टेंस का है, रो प्रतिरोधकता है, और सिग्मा ध्यान में रखना किसका है, ये कंडक्टेंस का होगा, ये आपका होगा रेजिस्टिविटी, और ये आपका हो जाएगा कंडक्टिविटी, ठीक है। इसका मात्रक आपको पूछे तो ध्यान में रखना ओम होगा, इसका आपको ध्यान में रखना महो होगा, और इसका अगर मात्रक पूछ ले तो महो ओम इंटू मीटर होगा, और इसका अगर पूछ ले तो महो प्रति मीटर होगा। तो ये ध्यान में रखना, ये चारों चीज़ें काफ़ी काम की है पेपर के दृष्टिकोण से। तो ये अपना आज का सेशन था जहां हमने उनके बेसिक चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया। कोई अगर समझ में नहीं आया तो ज़रूर कमेंट करेंगे, ठीक है, मैसेज करना मेरे को, ठीक है। तो चार चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया। अगली इसकी क्लास होगी जहां अपने रेजिस्टेंस पर किन किन बातों का डिपेंडेंट होता है, रेजिस्टेंस के कुछ क्वेश्चन करेंगे, टेम्परेचर कोएफिशिएंट पढ़ेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।